क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो सबसे हाइट पर रखी गई है shahi masjid, वहाँ पर उसके बीच में एक पत्थर रखा हुआ है, वहाँ पर बैठकर वो जो है कुरान लिखा करते थे और वहीं से हुकूमत का वो पूरा निज़ाम संभाला भी करते थे।
सर आपने जैसा कहा, माफ़ी चाहूँगा बीच में रोकने के लिए कि हाइट पर है, लेकिन आज भी हम देख रहे हैं 2022 में इतने साल बाद भी, इतनी बिल्डिंग तामीर होने बाद भी क्या आज भी हम हाइट महसूस कर रहे हैं।
जी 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 जी
वो तारीख जो पकड़ी गई थी कई साल पहले इस जगह को, यहाँ पर जो मस्जिद तामीर हुई थी, आज भी हम देख रहे हैं हाइट पर है और यहाँ से हम तकरीबन माशाअल्लाह Aurangabad देख पा रहे हैं।
जी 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 जी। बेशक आज भी ये जगह बहुत हाइट पर है और Aurangabad में जितना शहर हमें दिखाई देता है उसमें सबसे कुरान शरीफ लिखते थे और वहीं से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन जो है वहीं से जो चीज़ें लिखी जाती थी वो चीज़ें
मतलब सर ये है कि यहाँ बैठ के पूरे हिंदुस्तान पे हुकूमत होती थी, एक पॉइंट हम निकाले अगर तो।
हाँ ये ये आप बोल सकते हैं कि यही बहुत गौर करने के, बहुत सोचने के बाद या वो करने के बाद ये हुआ, समझ में ये बात आई कि ये जगह जो है इसके नीचे असल में खानका है।
जी जी।
आ, वो खानका गालिबन काफ़ी लोगों को नहीं मालूम है, यतीम खाना जहाँ पर है वहाँ पर खानका है।
जी। जी।
और खानका क्या हुआ करती थी, जो बुज़ुर्गान दीन हम जिसे कहते हैं,
जी सर। उनको हाँ Aurangabad की तारीख़ पता होनी चाहिए कि हमारे पुराने असासे कब बने, किसने बनाया, किसके हाथों से तामीर हुए और ये अब तक किस हाल में है। तो इसलिए हमारी एक Shahi Masjid जो कि Aurangabad में आप जानते हैं कितना आला मुकाम रखती है, आला से आला मुकाम रखती है। और हम Shahi Masjid आए हैं और आज हम Shahi Masjid किला अरक, किला अरक को किला अरक क्यों कहा जाता है ये, और यहाँ पर जितनी भी तारीख़ी चीज़ है Shahi Masjid के आसपास, हम पूरी इन्फॉर्मेशन हमारे सैयद रमीज़ अली सर से लेंगे, जो एक, एक यूपीएससी स्टूडेंट भी है और यूपीएससी स्टूडेंट को कोचिंग भी देते हैं। इनसे हम Shahi Masjid की पूरी इन्फॉर्मेशन।
आता है शायद वो सुकून में आ जाता है। इस इस
वही बादशाह हिंद जब पूरा हिंदुस्तान फ़तह करके आए तो आराम के लिए उन्होंने यही जगह ली।
जी आराम के लिए उन्होंने यही जगह शुरू की। मैं आपको और एक बात बता चलूँ कि ये जो जगह है Shahi Masjid जो जगह है, ये पूरा जो अनडिवाइडेड हिंदुस्तान था, अनडिवाइडेड हिंदुस्तान यानी कि उसमें बांग्लादेश आएगा, पाकिस्तान आएगा और आपका अफ़गानिस्तान भी आएगा।
जी। अफ़गानिस्तान।
तो ये सारे हिंदुस्तान का जितनी औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत थी तो उसका सेंटर हुआ करता था।
जी बिल्कुल।
ये चीज़ गालिबन ज़्यादा लोगों
ये सुकून का आपने तो स्टार्ट में बता दिया, लेकिन फिर एक दो लाइन ये सुकून के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पर आने के बाद जो सुकून मिलता है शायद ही कोई अच्छी सिटी में जाने के बाद, अच्छे शहर में, बड़े शहर में जाने के बाद वो बिल्डिंगों में, वो मेट्रो में नहीं मिल पाता है।
असल में Aurangabad के सुकून का लेना दे, आ, ये जो मस्जिद आपको पीछे दिखाई दे रही है उसे ज़नाना मस्जिद कहते हैं।
जी सर। जी।
शाही जो ख़वातीन होती थी वो यहाँ पर आकर नमाज़ पढ़ती थी। आप इमेजिन कीजिए कि जो रंगीन दरवाज़ा है, बादशाह एंटर हुए हैं, पूरे अपने घोड़े पर हैं, उनके साथ काफ़ी लोग पीछे चल रहे हैं, और वो घोड़े पर से होते हुए आपका जो जो सूबेदारी गेस्ट हाउस के लिए जो रास्ता है वहाँ से आते हुए आगे ये Shahi Masjid को आने वाला जो रास्ता है वो
जी जी। जी जी जी। रंगीन गेट।
रंगीन गेट है, नौबत दरवाज़ा है और उस तरफ आम ख़ास की तरफ जाइए, वो आम व ख़ास मैदान हुआ करता था, यानी दीवाने आम दीवाने ख़ास जो होता है।
आम ख़ास मैदान, आम ख़ास। जी जी
और ये आरिफ कॉलोनी की जो देखिए बड़ी बड़ी फसील है और ये हिमायत बाग इनका मुग़लों का पर्सनल गार्डन हुआ करता था।
जी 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 सर, जी सर। अच्छा,
तो ये पूरा किले अर्क का रॉयल पैलेस जिसे कहते हैं, एक रॉयल किला ये हुआ करता था और इसके अंदर सारी चीज़ें थी। तो इसमें सबसे हाइट का मुकाम है shahi masjid का। और यहाँ पर आप इमेजिन कीजिए।
देख रहे हैं Tameer Media और मैं हूं आपके साथ Sufiyankhan. जैसा कि आपको पता है, Tameer Media News के तरफ से एक सीरीज़ चालू है, तारीख़ी सीरीज़, जिसमें हम Aurangabad के जो ओल्डेस्ट तारीख़ी असासे है, जैसे रोशन गेट हो गया, मदनी गेट हो गया, अपने महमूद दरवाज़ा हो गया, या पुरानी जो तारीख़ी मसाजिद है हमारी, तो उसके ऊपर, या पुराने असासे अपना मकबरा जिसमें हमने मकबरे की News बताई थी आपको, दौलताबाद का किला हो गया, पंचक्की हो गई, तो इसके ऊपर जो एक हम तारीख़ी सीरीज़ बना रहे हैं, तारीख़ बयां कर रहे हैं उनकी, किसने इसे तामीर किया, किस पर्पज़ से तामीर हुई और अब तक ये है किस तरह से है, और ये इतने सालों बाद भी 300 साल बाद, 400 साल बाद अपने एक खूबसूरती से सबको लुभाती है, सबको अपनी तरफ खींचते हैं ये असासे हमारे। तो इसी कड़ी में हम Tameer Media News की तरफ से आए थे क्या तारीख़ी सीरीज़ जो हमारी है, हम मौजूद है shahi masjid, जैसा कि आपको पता है और हमें पता भी होना चाहिए कि एज़ औरंगाबादी, हम Aurangabad में रहने वाले, आ, हमको हाँ Aurangabad की तारीख़ पता होनी चाहिए कि हमारे पुराने असासे कब बने, किसने बनाया, किसके हाथों से तामीर हुए और ये अब तक किस हाल में है। तो इसलिए हमारी एक shahi masjid जो कि Aurangabad में आप जानते हैं कितना आला मुकाम रखती है, आला से आला मुकाम रखती है। और हम shahi masjid आए हैं और आज हम shahi masjid किला अरक, किला अरक को किला अरक क्यों कहा जाता है, और यहाँ पर जितनी भी तारीख़ी चीज़ है shahi masjid के आसपास, हम पूरी इन्फॉर्मेशन हमारे सैयद रमीज़ अली सर से लेंगे, जो एक एक upsc स्टूडेंट भी है और upsc स्टूडेंट को कोचिंग भी देते हैं। इनसे हम shahi masjid की पूरी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाएंगे, पूरी मालूमात, इसकी पूरी तारीख जो भी है 300 साल 400 साल या सर से हम पूरी जानेंगे। सर, आपका Tameer Media में बहुत बहुत इस्तकबाल।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। UPSC स्टूडेंट तो हम अब रहे नहीं, हमारे अटेम्प्ट वगैरह ख़त्म हो चुके हैं, अलबत्ता स्टूडेंट ज़रूर हैं, इंशाअल्लाह मरते दम तक स्टूडेंट रहेंगे।
जी बिल्कुल।
अब तारीख़ के ताल्लुक से अक्सर ये होता है, जब हम History पढ़ने जाते हैं बच्चे या बड़े जो भी हैं, तो ज़्यादा फोकस डेट्स पर और चीज़ों पर, नामों पर करने लगते हैं।
जी बिल्कुल।
आ, मैं ज़्यादा यहाँ पर फोकस करूँगा कॉन्सेप्ट के ऊपर कि क्यों चीज़ थी, उसका कॉन्सेप्ट क्या था, असल कॉन्सेप्ट क्या था।
जी जी
तो देखिए, मुग़लों के पास और तुर्कों के पास, आप तुर्कों की अभी काफ़ी तारीख़ देख रहे हैं, कहीं सीरीज़ वगैरह चल रही हैं, मुग़लों की तारीख़ देख रहे हैं।
जी बिल्कुल।
इससे हमारी सबसे बड़ी सीखने वाली जो बात है, इनके पास अदब था।
अदब
अदब यानी किसी चीज़ का जो अदब करना, एहतराम जिसे हम कहते हैं, और कुरान से लगाव था, कुरान काफ़ी पढ़ा करते थे।
जी बेशक
वहाँ के आप उस्मानी बादशाहों को देखिए, कसरत से कुरान की तिलावत किया करते थे।
बिल्कुल बिल्कुल
यहाँ के आप देखिए, मुग़लों में देखिए काफ़ी दूसरे बादशाह गुजरे हैं, और औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक़ से सबको मालूम ही है कि कसरत से तिलावत तो करते ही थे।
मंजिल जिसे हम कहते हैं, कुरान को जो सात दिनों में मुकम्मल किया जाता है।
मंजिल। बेशक।
मुग़लों का ये है, आप दिल्ली जाइए, लाल किला जाइए, वहाँ पर जामा मस्जिद जो है, तो जो बादशाह के रहने का मुकाम है और जो जामा मस्जिद है, तो आप देखेंगे कि जामा मस्जिद की हाइट उससे ज़्यादा है, बादशाह के रहने के मुकाम से ज़्यादा है।
जी। जी।
और ये इलाके को देखिए आप, जो शाही मस्जिद का जो इलाका है, जी, shahi masjid का जो इलाका है, ये Aurangabad जो पुराना शहर था उसमें सबसे ज़्यादा हाइट का इलाका है और उसमें सबसे ज़्यादा हाइट पर रखा हुआ है shahi मस्जिद को रखा हुआ है और बादशाह के रहने का मुकाम थोड़ा सा उससे नीचे ही रखा हुआ है।
हाँ बताइए कैमरामैन तालिब साहब। जी सर आ जाइए अभी इधर से। जी। जी जी जी। shahi masjid. जी सर।
और यहाँ पर आप थोड़ा सा तारीख़ में अगर अपने इमेजिनेशन को ले जाएंगे, तसव्वुर करेंगे, तो ये बिल्डिंगें वगैरह कुछ नहीं थी।
जी।
आपका जो तारीख़ी शहर था वो सारे गेट्स के अंदर था, आबादी काफ़ी कम थी। किले अर्क जिसे कहते हैं, हम बचपन से Aurangabad आते थे तो ये सवाल मेरे जहन में हमेशा होता था, ये किले अर्क है कहाँ?
जी जी जी। जी सर।
किला किला होना चाहिए ना, किला तो कोई दिखता नहीं। तो असल वो किला जो आपका है वो रंगीन गेट है, नौबत दरवाज़ा है और उस तरफ आम ख़ास की तरफ जाइए, वो आम व ख़ास मैदान हुआ करता था, यानी दीवान आम दीवान ख़ास जो होता है।
आम ख़ास मैदान। आम ख़ास। जी जी।
और ये आरिफ कॉलोनी की जो देखिए बड़ी बड़ी फसील है और ये हिमायत बाग इनका मुग़लों का पर्सनल गार्डन हुआ करता था।
जी जी। जी सर। जी सर। अच्छा।
तो ये पूरा किले अर्क का रॉयल पैलेस जिसे कहते हैं, एक रॉयल किला ये हुआ करता था और इसके अंदर सारी चीज़ें थी। तो इसमें सबसे हाइट का मुकाम है shahi masjid का। और यहाँ पर आप इमेजिन कीजिए कि सुबह सुबह फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद हज़रत बैठा करते थे और यहाँ से बैठकर पूरा शहर दिखाई देता होगा उस वक्त में। और कुरान वो लिख रहे हैं और पूरी नज़र कहाँ पर है उनकी, एक नज़र में शहर का पूरा पैनोरामिक व्यू जो हम कहते हैं इंग्लिश के अंदर, कि एक नज़र में सारा दिखाई देता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो सबसे हाइट पर रखी गई है shahi masjid, वहाँ पर उसके बीच में एक पत्थर रखा हुआ है, वहाँ पर बैठकर वो जो है कुरान लिखा करते थे और वहीं से हुकूमत का वो पूरा निज़ाम संभाला भी करते थे।
सर आपने जैसा कहा, माफ़ी चाहूँगा बीच में रोकने के लिए कि हाइट पर है, लेकिन आज भी हम देख रहे हैं 2022 में इतने साल बाद भी, इतनी बिल्डिंग तामीर होने बाद भी क्या आज भी हम हाइट महसूस कर रहे हैं।
जी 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 जी
वो तारीख जो पकड़ी गई थी कई साल पहले इस जगह को, यहाँ पर जो मस्जिद तामीर हुई थी, आज भी हम देख रहे हैं हाइट पर है और यहाँ से हम तकरीबन माशाअल्लाह Aurangabad देख पा रहे हैं।
जी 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 जी। बेशक आज भी ये जगह बहुत हाइट पर है और Aurangabad में जितना शहर हमें दिखाई देता है उसमें सबसे हाइट वाली ये जगह है।
जी सर।
और shahi masjid की बड़ी अजीब बात है, एक मैंने जो महसूस किया है लोगों से कि Aurangabad वालों को बड़ी अजीब किस्म की मोहब्बत है shahi masjid से।
बेशक।
मोहब्बत नहीं, आप उसे इश्क कहिए।
जी।
मुझे ख़ुद के बारे में याद है कि जब ये हज हाउस और वंदे मातरम हॉल नहीं बना हुआ था तो यहाँ से गुज़रते गुज़रते एक दिल करता था अब एक नज़र तो मैं shahi masjid को देख लूँ।
बेशक बेशक।
और मैं समझता हूँ कि ये सारे Aurangabad की आवाज़ है, ये दिल की आवाज़ है कि shahi masjid के पास आना, shahi masjid में रहना एक बड़ा खींचती है shahi masjid अपनी तरफ।
जी सर।
ये एक इसके अंदर मैग्नेटिक एक कुछ प्रॉपर्टी है और जैसा खुलदाबाद खींचता है हमें, उसी तरह shahi masjid खींचती हैं।
जी।
और इसका बहुत गौर करने के, बहुत सोचने के बाद या वो करने के बाद ये हुआ, समझ में ये बात आई कि ये जगह जो है इसके नीचे असल में खानका है।
जी जी।
खानका गालिबन काफ़ी लोगों को नहीं मालूम है, यतीम खाना जहाँ पर है वहाँ पर खानका है।
जी। जी।
और खानका क्या हुआ करती थी, जो बुज़ुर्गान दीन हम जिसे कहते हैं, खानका में अल्लाह का कलाम और अल्लाह का नाम, ये दो चीज़ें ली जाती थी।
जी सर।
तो अल्लाह के तकरीबन तीन सौ साढ़े तीन सौ साल पुरानी इसकी History है इस खानका की और इस मस्जिद की। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह जब थे और जब निज़ाम की हुकूमत थी तो उन्नीस सौ अड़तालीस तक तो ये सारी चीज़ें मेरा गुमान है कि चलती रही होंगी और उसके बाद फिर ये कुछ चीज़ें बंद हुई होगी।
जी।
लेकिन जैसे आ, हम एक जो पतीला गर्म करते हैं तो गैस या चूल्हा बंद कर देने के बाद काफ़ी देर तक वो गर्म रहता है।
जी बिल्कुल।
तो shahi masjid और खुलदाबाद की भी जो तारीख़ है कि सात सौ साल से यहाँ पर औलिया अल्लाह आए, बुज़ुर्गान दीन आए, कसरत से तिलावत की होगी, कसरत से उन्होंने, उनकी औलादों ने।
तभी इतना सुकून है यहाँ पर।
तो वो जो सुकून है असल वो कुरान की तिलावत का सुकून है।
बेशक।
नमाज़ पढ़े या यहाँ पर आए, यहाँ पर आकर बैठे।
जी, हमने तरावी में तो देखा माशाअल्लाह क्या नज़ारा होता है।
तरावी आप जानते हैं कि Aurangabad की गालिबन सबसे ज़्यादा जो फेवरेट तरावी कहें, मैं कुरान तो हर जगह पढ़ा जा रहा है, लेकिन जो सबसे फेवरेट तरावी होती है गालिबन वो shahi masjid ही की होती है।
बेशक।
जी जी
हाँ सर, थोड़ा सा हमारे पीछे जो एक दिख रही मस्जिद, हम उसकी History भी आपसे जानना चाहेंगे।
एक ख़ास चीज़ मैं आपको इसमें बताना चाहूँगा, आपको कैमरा उसके लिए बताना पड़ेगा। आइए यहाँ, ये देखिए, जो shahi masjid है, या मैं बोल देता हूँ आप लोग उसको देख सकते हैं।
आइए ये साइड से तालिब भाई। जी जी।
जो shahi masjid है और जो ज़नाना मस्जिद है, जब आप इसको देखते हैं तो shahi masjid जो है,
जी।
यहाँ आपको थोड़ा बताना पड़ेगा, shahi masjid जो है वो थोड़ी सी पीछे है और ज़नाना मस्जिद थोड़ी सी आगे है।
जी। जी जी लग रहा है जी।
वो है वैसी, उसका रीज़न है।
जी।
असल में कुरान में आता है कि वो अल्लाह के बंदे बड़े अल्लाह से रुजू करने वाले हैं, जो कई अम्बिया गुजर होती थी। तो ये जो मस्जिद है आपकी ज़नाना मस्जिद और shahi masjid, ये थोड़ा आगे पीछे है।
जी।
तो वो कुछ इस तरीके से है जैसा मक्का शरीफ है और मदीना शरीफ है।
जी।
जब आप उसको मैप में जाकर देखेंगे तो मक्का शरीफ के तर्ज पर shahi masjid को बनाया गया, मदीना शरीफ के तर्ज पर आपकी ज़नाना मस्जिद है, और यहाँ से इस तरफ में आपका खुलदाबाद है।
देखिए उस टाइम में बिना किसी टेक्नोलॉजी के।
और आप देखेंगे तो नहीं, ये सोच के बनाया गया है, ये देखकर बनाया गया है, मैप वगैरह तो हुआ करते थे।
वही ना। जी। लेकिन
खुलदाबाद की मिसाल बैतुल मुक़द्दस की है, तो आप मैप में जब देखेंगे तो आपको दिखेगा मक्का, थोड़ा सा आगे मदीना शरीफ और इस तरफ में बैतुल मुक़द्दस।
बेशक
तो वो तो हम सब का दिल कहता है कि खुलदाबाद में एक अजीब रूहानियत है, बरकत है।
बेशक।
ये असल में यहाँ काफ़ी दिन से हम हैं, इसको देख रहे हैं, तो वो ये कहीं यानी इसकी ऑथेंटिसिटी मुझे नहीं मालूम कि क्या इन्होंने ऐसा किया था या नहीं किया था, मैंने कहीं पढ़ी हुई ये चीज़ नहीं है, लेकिन उसको देख कर जाकर जो मैप में हमने देखा तो हमको ये इस चीज़ का एहसास हुआ कि इसी इसी तरीके से ये तर्ज पर बना हुआ है।
देखिए ये अल्फाज संभाल कर रखिए, ऐसी शख्सियत बार बार नहीं मिलेंगी हमें। और बहुत से बहुत कम लोग बचे हैं जो Aurangabad की तारीख़ जानते हैं, क्योंकि आज की जो हमारी यंग जनरेशन है उनमें से मैं ख़ुद हूँ जो हम तारीख़ भुलाते जा रहे हैं। हमारे तारीख़ी असासा इतनी प्यारी मस्जिद shahi masjid आप जानते हैं, और बहुत सी चीज़ है जिसे हम तो Aurangabad को तारीख़ी शहर कहते हैं, हम यहाँ पूरी दुनिया कहती है ये तारीख़ी शहर के नाम से जाना जाता है, लेकिन हम इसकी तारीख़ भुलाते जा रहे हैं। और रमीज़ सर हमको एक ऊपर वाले का करम कहेंगे कि क्या कहेंगे जो हमें मिले और इसकी एकदम डिटेल में आपको History बताई। मैंने मैं नहीं समझता हूँ कि आज तक shahi masjid की इतनी डिटेल में कोई History बता पाया हूँ। रमीज़ सर ने एकदम बारीकी से बताया आपको, उधर साइड भी बताया और पीछे लाके भी ज़नाना मस्जिद का भी और shahi masjid का भी खुलदाबाद का भी जो डिस्टेंस है वो सब आपको कंपेयर then अपने काबे शरीफ मक्का मदीना मक्का मुक़द्दस वहाँ से बताए है। तो आपने एकदम बारीकी से जाना है। फिर सर को सर से मैं और एक बार एक रिक्वेस्ट करूँगा जो सर की शायरी है कोई एक शेर इस ऊपर। जी।
हमारा कुछ दिन यहाँ आकर रहना हुआ, यहाँ पर हम रह रहे थे, तो गालिब का ही शेर है, बड़ा प्यारा शेर है, और मेरा तो दिल यही करता है कि मस्जिद के ज़ेर साया एक घर बना लिया है, ये बंदा कमीना हमसाया खुदा है।
जी।
यानी गालिब ने उस वक्त जहाँ एक घर लिया था किराए का, तो मस्जिद के नीचे हुआ करता था, और उन्होंने कहा कि भाई मस्जिद के जो साये के नीचे हमने एक घर बना लिया है, और ये जो बंदा कमीना है ये किसका है, हमसाया है, पड़ोसी है, खुदा का पड़ोसी है। तो हमारी तो ख्वाहिश है कि हम अगर पड़ोसी बने तो shahi masjid के पड़ोसी बने।
बेशक बेशक।
जी जी जी
और सर हम देख भी रहे हैं, माफ़ी चाहूँगा आपको रोका। shahi masjid के पास हम खड़े हैं, पीछे हमारा हाउस हज हाउस तामीर हो रहा है, आगे जामा मस्जिद है आम खास है।
जी
एक तारीख़ी जो हमारा ये है, क्या बोले जाएंगे उसको, तारीख़ी जगहों पे हम खड़े, एक रूहानी हमको एक पुरसुकून सुकून मिल रहा है।
जी
ये सुकून का आपने तो स्टार्ट में बता दिया, लेकिन फिर एक दो लाइन ये सुकून के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पर आने के बाद जो सुकून मिलता है शायद ही कोई अच्छी सिटी में जाने के बाद, अच्छे शहर में, बड़े शहर में जाने के बाद वो बिल्डिंगों में, वो मेट्रो में नहीं मिल पाता है।
जी जी। असल में Aurangabad के सुकून का लेना देना मुझे इसी से लगता है कि कसरत से कुरान की तिलावत तारीख़ी तौर पर यहाँ पर होती रही और खुलदाबाद में और ज़्यादा होती रही, क्योंकि हम सब जानते हैं तारीख़ उसकी 700 साल पुरानी तारीख़ है। मोहम्मद तुगलक साहब ने जब यहाँ पर पाए तख्त मुंतकिल किया था, और Aurangabad में भी काफ़ी लोग अब तक भी मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि लोग होंगे जो कसरत से उसकी तिलावत करते हैं। और जी मैं Tameer Media के तवस्सुत से शहरियान Aurangabad से भी अपील करना चाहूँगा और हर हर किसी से ये अपील करना चाहूँगा मैं दुनिया के लोगों से कि औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह का जो एक लिखने का मामूल था, कुरान शरीफ जो लिखते थे, तो लिखना अपने आप में एक बड़ा अहम अमल है। कुरान में कुछ जगह ये भी आता है कि अल्लाह ताला लिख रहे हैं और इस तरीके से जो चीज़ें आती हैं, और कुरान शरीफ तो अल्लाह की अफजल तरीन जो कलाम है वो पूरी कायनात का अफजल कलाम कुरान शरीफ है। तो एक चीज़ हम जो कर सकते हैं, हमारे जहन में बस ये ख़याल है, उसको हम पाए तकमील तक पहुंचा नहीं पाए हैं कि कुछ ख़त्ताती की इंस्टीट्यूट्स हो, वो एक नहीं हो, कई इंस्टीट्यूट्स हो सकती हैं और हमारे बच्चों को, हमारी नस्लों को, नई नस्लों को, बूढ़ों को, बड़ों को एक जो चीज़ की हम तरगीब दें, वो करें, वो ये है कि कुरान की ख़त्ताती सीख कर हम, यानी Aurangabad वालों का तो ये मुझे लगता है कि उन पर यह फ़र्ज़ किफ़ाया है कि औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह का जो एक अमल रहा उसको Aurangabad में हमने उसको अपनाना चाहिए कि कुरान को हम लिखा करें कुछ।
जी।
लेकिन हमें आपके तवस्सुत से इसको करूँगा, मैं ख़ुद चाहता हूँ कि ऐसा कोई टीचर अवेलेबल हो, ऐसे कोई हो तो मैं ख़ुद सीखूँ उसको, वो करूँ। और काफ़ी हमारे जो नौजवान लोग हैं, ये बेहतरीन हॉबी भी है, आप समझिए इसको, आप कहीं भी दूसरी चीज़ों के अंदर भी एक हॉबी भी है और फिर हमारा दुनिया आखिरत दोनों का इसके अंदर बड़ा एक अहम चीज़ इससे हो सकती है।
बेशक।
जी, ये ये जगह थी जहाँ से औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह कुरान लिखा करते थे।
पानी के हौज़ के पास।
पानी के हौज़ के पास जो
तालिब भाई थोड़ा जूम कीजिए नीचे के जी। और सर इसके अंदर कुछ और आपके इसमें?
वो पूरी मस्जिद का सेंटर है, वो जो पत्थर है वो पूरी मस्जिद का सेंटर है।
जी। जी जी। जी।
उसके बीच में एक छोटा सा सुराख है पत्थर के, तो कुछ लोग कहते हैं कि वहाँ पर स्याही वगैरह रखी हुई होती थी और वहाँ से औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह क्या करते थे, कुरान शरीफ लिखते थे और वहीं से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन जो है, वहीं से जो चीज़ें लिखी जाती थी वो चीज़ें।
जी जी। जी। अच्छा अच्छा अच्छा। मतलब सर ये है कि यहाँ बैठ के पूरे हिंदुस्तान पे हुकूमत होती थी, एक पॉइंट हम निकाले अगर तो।
हाँ, ये ये आप बोल सकते हैं कि यही वो जगह है जहाँ पर बैठकर पूरे हिंदुस्तान पर हुकूमत होती थी। ये देखिए, अभी आप बोल रहे हैं तो मेरे जहन में आ रहा है कि यानी कुरान से कितना इनको शगफ़ था।
जी।
कुरान में आता है कि अल्लाह अपने पानी पे अर्श है अल्लाह का और उस पर बैठकर अल्लाह हुकूमत कर रहे हैं।
बेशक।
तो वो वो, वो उसी तर्ज पर कुछ ये बनाने की कोशिश की गई है कि पानी है और उसके पास ये यानी कितना ज़्यादा उससे रिलेट किया गया है। हुकूमत तो अल्लाह की है, असल हुकूमत अल्लाह की है।
बेशक। बेशक।
औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के कब्र पर लिखा हुआ है हुवल हय्युल क़य्यूम। उन्होंने यही बताया कि मैं कुछ दिन कर रहा था, उन्होंने वसीयत की थी ये लिखने की कब्र पर। आप सब जानते हैं कि हुवल हय्युल क़य्यूम, ये तो ज़ाहिरन हमारी हुकूमत रही, असल हुकूमत कौन कर रहा था?
बेशक।
असल हुकूमत आज भी अल्लाह ही की है और ता क़यामत हुकूमत अल्लाह ही की रहेगी।
बेशक। बेशक।
तो गालिबन उसी लिए वो, वो कुरान से वो सारी चीज़ें लेकर उन्होंने इसको वो किया हुआ है, बनाया था। जी
सर ये तो हाँ, हमारे लिए बाइज़ फ़ख़र है कि हमें हिंदुस्तान जैसे मुल्क में पैदा होने का मौका मिला, अल्लाह ने हमें ये नसीब किया।
जी
और उससे बड़ी बात <laughs> जो हमारे लिए कि हमें शहर Aurangabad ने किया।
जी।
जी, उसके लिए आप एक दो लाइन शायरी या फिर आपके ओन वर्ड में जो कह सकते हैं
देखिए, आपने जो कहा कि हमारा फ़ख्र हिंदुस्तान में रहने का, पैदा होने का हमें फ़ख्र हुआ, बेशक अल्लाह ताला ने हमें जो चुना है इस मुल्क में और इस शहर Aurangabad में आ, हमें पैदा किया। आ, मेरी पैदाइश तो खैर बम्बई में हुई, आबा अजदाद हमारे यहाँ के थे, लेकिन अल्लामा इकबाल का जो शेर है, मीर अरब को आई ठंडी हवा जहाँ से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। तो आप और हमने ये सोचना चाहिए कि क्या चीज़ थी, इसके बारे में बड़ी बशारतें हैं हिंदुस्तान के बारे में। हालात कितने ही ख़राब हों, आपको कुछ भी नज़र आ रहा हो, बज़ाहिर आप इस पर यकीन रखिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे आपके आका ने हमको ये कहा कि मुझे ठंडी हवाएं आ रही हैं। वो खुलदाबाद की और Aurangabad की जो ठंडी हवाएं आजकल भी जो चल रही हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त महसूस किए थे। तो यहाँ से क्या आगे चीज़ें अल्लाह ताला करते हैं वो हमें उसका अंदाज़ा नहीं है। और हमने तो हमने हालात को नहीं देखना चाहिए, हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर नज़र रखनी चाहिए।
बेशक बेशक।
हम यहाँ पर हालात कुछ भी हो जाए और कैसे भी हो जाए, हम हमारा पूरा पूरा इस मुल्क की तरक्की के लिए और इस इस दुनिया की तरक्की के लिए हम अपने पूरे अपने आप को झोंक दें। बाकी फिर हमारे साथ जो होगा वो अल्लाह की मर्ज़ी है, इस मुल्क के साथ क्या होगा वो अल्लाह की मर्ज़ी है। जी।
तो सर ने हमें काफ़ी मालूमात दी, काफ़ी नहीं बहुत काफ़ी, <laughs> या फिर अनलिमिटेड जिसे हम कहेंगे। तो
ये यहाँ पर पीछे महल हुआ करता था, पीछे ज़नाना मर्दाना महल है, मर्दाना महल के पीछे ज़नाना महल है। ज़नाना महल जो है औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह की बेटी हुआ करती थी, उनका नाम ज़ैबुन्निसा था, तो उनके लिए वो बनाया गया था। अभी काफ़ी वो खंडर हो चुका है तकरीबन, वहाँ जाना भी शायद थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, दुश्वार हो सकता है, लेकिन उस वक्त में एक बड़ा इसके अंदर वो इस खंडर में हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है। आप लोग गौर कीजिए, बहुत बड़ा सबक है, अगर आप उसको समझ सकें तो। मैं कहूँगा कुरान में आता है कि अल्लाह, क्या तुम उन उन मुकामात को नहीं देखते, क्या तुम चले फिरे नहीं उन मुकामात से जो अभी खंडर बने हुए हैं, बहुत से कुएँ हैं जो सूख गए हैं, इस तरीके से कुरान में ज़िक्र आता है। ये वो जगह है जहाँ से पूरी तारीख़ की, हिंदुस्तान की तारीख़ की सबसे बड़ी हुकूमत, आज तक की जो सबसे बड़ी हुकूमत है वो यहाँ से चली है। Shahi Masjid ये वो इलाका है सबसे बड़ी, यानी कि वो टेरिटरी में भी सबसे बड़ी, इलाके में भी सबसे बड़ी, और पीरियड में 49 इयर्स, उनपचास साल यहाँ से ये हुकूमत चली है। इतनी बड़ी हुकूमत का मैंने जब आया यहाँ पर थोड़ी तारीख़ वगैरह जानने की कोशिश किया कुछ लोगों से, तो मुझे ये मालूम हुआ कि 1990 के आसपास तक shahi masjid को ताला लगा हुआ था। तो आप सोचिए कि इतना पावरफुल बादशाह, पूरे मुग़ल मुग़लों का सबसे पावरफुल बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह, और हिंदुस्तान की सबसे पावरफुल हुकूमत औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह की रही और सबसे बड़ी हुकूमत भी रही। उस बादशाह की मस्जिद, उस बादशाह का महल ये खंडर हो गया।
अल्लाह ताला कैसे तारीख़ को पलटते हैं, कितना ही बड़ा कोई हो लेकिन वही है वो कुल्लू अलैहा फ़ान कि वो ख़त्म होगा।
बेशक। जी।
तो इसमें बहुत बड़ा हमारे लिए सबक भी है और बहुत बड़ी हमारे लिए बशारतें भी हैं। बड़ी बड़ी हुकूमतें आती हैं, ख़त्म हो जाती हैं। मुग़ल आए, ख़त्म हो गए, ब्रिटिश आए, ख़त्म हो गए, कांग्रेस आए, ख़त्म हो गई।
ख़त्म हो गया।
तो ये बड़ा एक इसके लिए रहने वाली एक ही हुकूमत है।
रहने वाली तो एक ही हुकूमत है।
तो हमने इससे एक वो भी लेना चाहिए, ठीक है, ऊपर नीचे हालात वगैरह होते रहते हैं। तो और हमने फिर फ़िक्र असल उसी की करना चाहिए, आखिरत की करना चाहिए कि ये जब इतनी बड़ी हुकूमत ख़त्म हो गई तो फिर आ, हम क्या चीज़ है, ये चीज़।
बेशक। हम क्या चीज़?
जी।
देखिए तो मेरे लिए भी Aurangabad में बहुत वो है जी।
उसमें हम बता रहे थे कि जो ज़ैबुन्निसा जो थी औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह की बेटी थी, महज़ सात साल में उन्होंने हिफ्ज़ किया। सिर्फ सात साल की उम्र की लड़की जिसने क्या किया, हिफ्ज़ कर लिया। सात साल तो गवर्नमेंट ने अब एज रख दी है पहली में दाखिले की।
जी।
असल गवर्नमेंट की जो एज है वो फ़र्स्ट में दाखिले की सात साल अब कर दिया है उन्होंने। उससे पहले KG, senior KG, prep prep ये वो एक डेढ़ साल की उम्र में बच्चों को हम वो कर रहे हैं। उससे बेहतर मैं ये कहूँगा, लोगों से मैं अपील करूँगा कि हिफ्ज़ वगैरह औरंगज़ेब Aurangabad वालों के लिए मैं ये कह रहा हूँ कि जब इतनी निस्बत रखते हैं, जब इतनी मोहब्बत आप रखते हैं shahi masjid से और खुलदाबाद से और औरंगज़ेब रहमतुल्लाह और Aurangabad नाम से इतनी जो मोहब्बत है आपको, आपको ये मोहब्बत इसीलिए है क्योंकि इनसे निस्बत है उनकी। तो आप अपने बच्चों को हिफ्ज़ वगैरह जो है वो सात साल की उम्र से पहले जब एक एक उनकी बेटी ने किया, इतनी बड़ी शहज़ादी ने किया, और वही चीज़ दूसरी बच्चियाँ और बच्चे भी आ, कर सकते हैं। यहाँ पर जो ज़नाना मस्जिद है वहाँ पर भी मेरा यह है कि कुछ वहाँ से होना चाहिए। हम हमारी बच्चियों को, लेडीज़ जो है वहाँ पर कोई हिफ्ज़ की चीज़ शुरू हो, कुरान फहमी की कोई चीज़ शुरू हो, हम अपील करेंगे जो लोग हैं ज़नाना मस्जिद के जो ज़िम्मेदार हैं, shahi masjid के ज़िम्मेदारान हैं, उनसे हम, हालांकि यहाँ पे चलता है मदरसा, मैं बता दूँ आपको, कल सुबह ही हमारी बच्ची को भी हमने यहाँ पर लाया हुआ था, छोटी सी है बच्ची, तो यहाँ पर अंदर तजवीद की क्लास चलती है और कुछ चीज़ें मॉर्निंग में होती हैं एक्टिविटीज़, तो लोग वहाँ पर आ भी सकते हैं और
जी बिल्कुल। माशाअल्लाह। जी जी। Aurangabad वालों से ये अपील है कि यहाँ इस तरफ रुजू हो, अपने बच्चों को भी यहाँ पर इस तारीख़ी ज़नाना मस्जिद में पढ़ाए।
और और हिफ्ज़ करवाएं।
जी
जैसे औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी बेटी को हिफ्ज़ करवाया, उसी तरह आप भी करवा सकते हैं। बताते हैं जब वो हाफिज़ हो गई तो उनकी उस्ताज़ा को, जो उस्ताज़ा थी औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने तीस हज़ार उस वक्त जो भी सिक्के होते थे वो दिए, सोने के सिक्के, तीस हज़ार सोने के सिक्के। असल में उसकी कीमत तो कुछ हो ही नहीं सकती, हिफ्ज़ की क्या कीमत आप लगाएंगे।
बेशक बेशक। नहीं बिल्कुल।
तो ये एक अपील है।
तो सर कहने का मतलब यही है कि वो इतने बड़े बादशाह होने के बाद भी, इतनी बड़ी हुकूमत होने के बाद भी, इतना आला मुक़ाम रखने के बाद भी उन्हें डर था कि अब मैं आखिरत कैसी बनाऊँ।
जी जी
तो यही एक मैसेज देने देते हैं वो।
जी
पर हमारे कुछ लोग और हम भी उनमें से है कि उनकी तारीख़ नहीं पढ़ते हैं, उनको भूल जाते हैं। हमारे सामने अल्लाह ताला ने एक देखा जाए तो एक एग्ज़ाम्पल रखा है उनका, उनकी सात साल में उनकी बेटी जो है तो हिफ्ज़ करती है।
जी जी।
एक बुज़ुर्ग ने कहा कि तुर्कों को, तुर्क थे ये भी, उस्मानी तुर्क भी और इन्हें भी, इन्हें सिर्फ अल्लाह ताला ने सिर्फ किताब की तिलावत करने से, अभी हम, हम बात कर रहे हैं कुरान फहमी की और ट्रांसलेशन की और तर्जुमे से पढ़ने की और उसका मतलब समझने की काफ़ी बातें हो रही हैं। ये तो बड़ा अफजल काम है ही, लेकिन सिर्फ तिलावत का अपना बहुत ऊंचा मुकाम है, उसको हम वो तो उसके नतीजे में वो अल्लाह के कलाम की बरकत से इतनी बड़ी हुकूमत दे दी। ये चीज़ जो है वो है।
शुक्रिया बहुत बहुत रमीज़ सर। तो मेरा भी यही था कि Aurangabad शहर जो है इसका मुझ पर बहुत कर्ज़ है, इस मिट्टी का मुझ पर बहुत कर्ज़ है, इसलिए मैं एक मुहिम के तौर पर तारीख़ जो तारीख़ी असासे है वो चला रहा हूँ, जो कि हम Aurangabad की तारीख़ भूलते जा रहे हैं, लेकिन हमारे असासा आज भी खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं पूरे Aurangabad में जहाँ से Aurangabad स्टार्ट होता है और जहाँ से ख़त्म होता है, आपको एक से एक तारीख़ी असासे, तारीख़ी इमारतें हमारी नज़र आएंगी। तो वो तो है अपने इस पे खड़ी हुई, लेकिन हम जो हमारी तारीख़ भूल जा रहे हैं, फॉरगेट हो जा रही है, तो इसको हम ज़िंदा रखना चाहेंगे। इसलिए मैं एक मुहिम चला रहा हूँ Aurangabad की तारीख़ पर। तो मैं आपसे ये अपील करना चाहूँगा, मुझसे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए और इस News को, Tameer Media News को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, और अपने आने वाली नस्ल को भी ये जो हमने वीडियो बनाए, News बनाए, इसको संभाल के रखिए, ताकि उन्हें आसानी से पता चले कि Aurangabad किस तरह का शहर था, किस राजा ने, किस बादशाह ने इस पर हुकूमत की और किस तरह से की। और फिर क्या है, आप अगर हम ही तारीख़ भूल जाएंगे तो हमारी आने वाली नस्ल को क्या बताएंगे कि बस यही कि Aurangabad शहर एक तारीख़ी शहर था, ये इमारत है, बस ये बताएंगे, लेकिन इसकी तारीख़ भी जानना बहुत ज़रूरी है। जब आप इसकी तारीख़ जानेंगे तो आपको और मज़ा आएगा, क्योंकि आज और कल हम है नहीं है, सर है नहीं है, लेकिन ये तारीख़ जो है, ये वीडियो जो रहेंगी, तो इसलिए संभाल के रखिए और शेयर कीजिए। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे कैमरामैन तालिब साहब का, और बहुत बहुत शुक्रिया रमीज़ सर आपका।
रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मैंने एक इंग्लिश किताब में एक किस्सा पढ़ा था। आ, असल में मैं ऑथर का नाम भी भूल गया और उस किताब का नाम भी हज हाउस में हम लोग जब upsc की तैयारी कर रहे थे तो उस वक्त एक पुरानी किताब वो मिली थी, अलबत्ता वो किस्सा मुझे याद रह गया। ये कहा गया कि एक दफ़ा जंग हो रही थी, जंग हो रही थी तो दौरान जंग नमाज का वक्त आया। नमाज का जब वक्त आया तो जो दुश्मन थे, यहाँ पर जब नमाज़ पढ़ी जा रही थी तो दुश्मनों की तरफ से एक तीर चला और वो तीर लगा इमाम को और इमाम शहीद हो गए।
जी। जी।
अब नमाज का तरीका ये है कि आगे से जब कोई हटता है तो पीछे वाला आगे बढ़ जाता है, नमाज चलती रहती है।
जी बिल्कुल, पीछे वाले आगे आ जाते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल बेशक।
तो इमाम शहीद हुए तो दूसरा एक शख्स आगे बढ़ गए और इमामत करने लगे। फिर से एक तीर चला, दूसरे इमाम भी शहीद हो गए।
जी जी
तीसरी बार एक शख्स आगे बढ़ता है, यानी दो लोग शहीद हो गए, तीसरा शख्स, कितनी आप इमेजिन कीजिए, उसके अंदर जाइए कि आप, आप नमाज़ पढ़ रहे हैं और आपको मालूम है कि इमाम को तीर लग चुका, गोली चल चुकी, अब वो हिम्मत किस लेवल की दरकार होगी कि आप आगे पैर रख रहे हैं और आप आगे आ रहे हैं, आपको मालूम है कि मेरा एक पैर आगे, लेकिन जिस मेरी मौत लिखी है, लेकिन जिस शख्स को अल्लाह ताला पर ईमान होता है कि मौत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, तो वो शख्स हमारा बादशाह था।
बिल्कुल बिल्कुल पता चढ़ा जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, और मेरी मौत लिखी है बेशक।
औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह तीसरी बार जो शख्स आगे बढ़ा है दो लोगों के शहीद होने के बाद, तो उस किताब में लिखा कि वो औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह थे। अब जब उसने ये देखा, सामने वाले बादशाह ने, वो भी वहाँ पर मौजूद था, उसने बोला नहीं, ये कुछ अलग लोग हैं, ये इनको नहीं हरा सकते, कि ये भाई बादशाह पीछे होते हैं, छुपे हुए होते हैं, फ्रंट पर नहीं आते हैं। ये बादशाह एकदम आगे आकर इसने क्या किया, अब मौत यानी एक कदम है और मौत है, वो उस चीज़ से नहीं डर रहा, ये सिर्फ वही शख्स कर सकता है जिसका ईमान सौ फीसद इस बात पर हो कि जो है ये ज़िंदगी और मौत किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में है। और उसने फिर उससे मना कर दिया। इसके साथ ही एक और किस्सा आता है, उसी किताब में गालिबन ये लिखा हुआ था कि औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह बीच जंग में भी जब नमाज़ पढ़ते थे, देखिए जंग के ताल्लुक से कुरान में आया हुआ है कि कुछ लोग नमाज़ पढ़ेंगे और कुछ लोग पीछे वो करेंगे, तो जो सुकून की उनको कैफियत होती थी वो सिर्फ उसी शख्स को हो सकता है कि जिसको मालूम है मेरी हुकूमत, मेरी जंग और ये सारी चीज़ें किसके हाथ में है, अल्लाह ताला के हाथ में। वो अंग्रेज़ ऑथर ने लिखा है, मैं उसके असल में ऑथेंटिक चीज़ें बयान करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अब बेहतर तो यही होता कि मैं वो किताब कोट करता और उसके ऑथर का नाम बताता, आप देखते, लेकिन वो चीज़ मेरे पास फ़िलहाल है नहीं। तो बड़ा सुकून से उस वक्त क्या करते थे, वो नमाज़ पढ़ा करते थे। और जैसा कि हदीस में आता है कि जैसी हमारी नमाज़ है वैसी हमारी ज़िंदगी होती है, तो वो उतना सुकून और उनके उसमें फिर काफ़ी सुकून वगैरह भी रहा। जी, ये चीज़ थी, ये दो मैं चीज़ें आपको औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से बताना चाह रहा हूँ।
बहुत बहुत।